दोस्तों स्वागत है आपका मेरे YouTube channel English Babu पर, और आज मैं फिर हाजिर हूँ आपके साथ एक न्यूज़ रिपोर्ट लेके टाइम्स ऑफ इंडिया से, जहाँ मैं करने वाला हूँ इसको हिंदी में ट्रांसलेट। तो चलिए इसको शुरू करते हैं। अ, सबसे पहले हम इसकी हेडलाइन देख लेते हैं। Pakistan court orders release of China national accused of blasphemy on bail. क्या मतलब है इसका? अ, पाकिस्तान का की एक अदालत ने, न्यायालय ने ऑर्डर दिया है, मतलब कि आदेश दिया है। किस चीज़ का आदेश दिया है? रिलीज़ ऑफ चाइना नेशनल, एक चाइना के नागरिक के को रिलीज़ करने का ऑर्डर दिया है, आदेश दिया है। एक्यूज्ड ऑफ ब्लास्फेमी, जो कि आरोपी है किस चीज़ का? ब्लास्फेमी का। ब्लास्फेमी का मतलब होता है ईश निंदा, मतलब भगवान वगैरह या किसी धार्मिक ग्रंथ के बारे में आ, कोई अपमानजनक बात करना, करने को ब्लास्फेमी कहते हैं, जिसकी हिंदी होती है ईश निंदा। तो उसे बेल पर छोड़ने का ऑर्डर दिया है। तो दोस्तों ये इसकी हेडलाइन थी। मैं इस आर्टिकल को पढ़ना शुरू करता हूँ। आपसे रिक्वेस्ट है आप इसे बिल्कुल ध्यान से सुनें ताकि आप इसे बिल्कुल अच्छे से समझ सकें। Islamabad, a Chinese national arrested in Pakistan on charges of committing blasphemy has been freed from a high security prison after an anti-terrorism court granted him bail. क्या मतलब है इसका? अ चाइनीज नेशनल मतलब एक चाइना का नागरिक, अरेस्टेड जो जिसे गिरफ्तार किया गया, अरेस्टेड इन पाकिस्तान, पाकिस्तान में, on charges of committing blasphemy, मतलब कि ईश निंदा करने के आरोप में। ब्लास्फेमी का मतलब होता है ईश निंदा, ईश्वर की निंदा जिसको कह सकते हैं। ब्लास्फेमी हैज़ बीन फ्रीड, उसे छोड़ दिया गया है। फ्री का मतलब होता है छोड़ देना, आज़ाद कर देना, और ये हैज़ बीन के बाद थर्ड फॉर्म, ये पैसिव वॉइस का टेंस है। तो क्या मतलब हुआ? हैज़ बीन फ्रीड, उसे छोड़ दिया गया है, फ्रॉम हाँ हाई सिक्योरिटी प्रिजन, एक हाई से हाई सिक्योरिटी वाली जेल से, high security prison after an anti terrorism court granted him bail. एक एंटी टेररिज्म मतलब कि एंटी टेररिज्म कोर्ट के, कोर्ट के द्वारा उसको बेल दिए जाने के बाद। ऑफिशियल्स सैड, अधिकारियों ने कहा, फ्राइडे, फ्राइडे को, the court order came on a day when China's new premier Li Qiang held talks with his Pakistani counterpart Shehbaz Sharif on Tuesday. क्या मतलब हुआ? The court order came on a day, मतलब जो ये कोर्ट का ऑर्डर है, आदेश है, केम ऑन ए डे, वो उस दिन आया, व्हेन जब China's new premier Li Qiang, जो चाइना के न्यू प्रीमियर ली क्विंग हैं, हेल्ड टॉक, उन्होंने बातचीत की किससे? विद his Pakistani counter part, मतलब काउंटर पार्ट का मतलब होता है समकक्ष, अपने पाकिस्तानी समकक्ष से, शहबाज शरीफ से, ऑन थर्सडे, थर्सडे को। आगे देखिए, The court in Abbottabad on Thursday granted the bail, जो कोर्ट है, अदालत है अबोटाबाद में, अबोटाबाद में ऑन थर्सडे, थर्सडे को ग्रांटेड द बेल, उसने बेल ग्रांट की मतलब बेल दी टू द सस्पेक्ट, संदिग्ध को, आइडेंटिफाइड एज टियान, जिसकी पहचान हुई है टियान के रूप में। आफ्टर ही फर्निश्ड, जब उसने फर्निश किया मतलब पूरा किया, अब bond of rupees twenty thousand as surety, जब उसने बीस लाख का, बीस लाख रुपए का दो, दो लाख रुपए का एक बॉन्ड दिया श्योरिटी के तौर पर, जमानत के तौर पर। He was later taken to to an undisclosed location, उसके बाद उसे ले जाया गया टू एन अनडिस्क्लोज, मतलब अनडिस्क्लोज का मतलब होता है जिसके बारे में किसी को ना पता हो। अनडिस्क्लोज लोकेशन ले जाया गया ड्यू टू सिक्योरिटी रीजंस, मतलब कि सुरक्षा कारणों की वजह से। आगे देखिए, द जज रूल्ड, जो जज हैं उन्होंने रूल दिया, मतलब कि उन्होंने रूल किया। रूल करने का मतलब होता है किसी चीज़ के बारे में निर्णय देना। द जज रूल, जो जज, जज हैं उन्होंने मतलब निर्णय दिया दैट की द केस, जो केस है did not come within the ambit of reasonable ground. Ambit का मतलब होता है परिधि या परिधि। तो क्या मतलब हुआ, द, द जज, जो जज है उन्होंने निर्णय दिया कि जो केस है did not come, वो नहीं आता है विद इन द एम्बिट, मतलब उस परिधि में नहीं आता है, उसकी सीमा में नहीं आता है। एम्बिट ऑफ रीजनेबल ग्राउंड मतलब कि तर्कसंगत ग्राउंड, तर्कसंगत ग्राउंड के एम्बिट में नहीं आता है, मतलब उसकी सीमा में नहीं आता है। एज द ब्लास्फेमी चार्जेस, मतलब कि ईशनिंदा के चार्जेस के रूप में। वॉज द रिजल्ट, और क्या था, वॉज द रिजल्ट, वो एक रिजल्ट था ऑफ अ मिसअंडरस्टैंडिंग, मिसअंडरस्टैंडिंग मतलब गलतफहमियों का। He said, उन्होंने कहा, द पुलिस स्टेशन कंसर्न, जो पुलिस स्टेशन कंसर्न संबंधित पुलिस स्टेशन है, इन कोहिस्तान, कोहिस्तान में हैड रजिस्टर्ड अ फॉल्स केस, उन्होंने एक झूठा केस रजिस्टर किया था अगेंस्ट द चाइनीज नेशनल, मतलब इस चाइना के नागरिक के खिलाफ। इट रूल्ड, इट रूल्ड मतलब इन्होंने, इन्होंने निर्णय दिया, इट रूल्ड दैट की according to the record, record के अनुसार नो सच ऑफेंस वाज कमिटेड, मतलब इस तरह का कोई भी अपराध नहीं किया गया, कमिटेड बाय द एक्यूज्ड, आरोपी के द्वारा, एंड और हेंस इसलिए ही वॉज ग्रांटेड बेल, उसे बेल प्रदान की गई। द डॉन न्यूज़पेपर रिपोर्टेड, कोई न्यूज़पेपर है डॉन नाम से, द डॉन न्यूज़पेपर उसने इसको रिपोर्ट किया। आगे देखिए, Tian was arrested in Upper Kohistan, जो टियान है उसे अरेस्ट गिरफ्तार किया गया था इन अपर कोहिस्तान में ऑन अप्रैल 16, अप्रैल 16 को, after a mob blocked the Karakoram highway, जब एक मॉब ने मतलब एक भीड़ ने ब्लॉक कर दिया था, बंद कर दिया था काराकोरम हाईवे को, एक्यूजिंग हिम, उस पर आरोप लगाते हुए ऑफ कमिटिंग ब्लास्फेमी।
उस पर किस चीज़ का आरोप लगाते हुए? कमिटिंग ब्लास्फेमी मतलब ईश निंदा करने का। While exchanging arguments while exchanging argument मतलब कि बहस के दौरान विद लेबर्स मजदूरों के साथ over long prayer breaks over long prayer breaks मतलब कि प्रेयर के लंबे ब्रेक की वजह से at the project site project site पर। Two lawyers represented the petitioner जो दो लॉयर्स थे, वकील थे रिप्रेजेंटेड जिन्होंने उसे उसका प्रतिनिधित्व किया, जिसको, जिन्होंने उसे रिप्रेजेंट किया किसे? The petitioner मतलब कि पेटिशनर का मतलब होता है याचिकाकर्ता को इन द कोर्ट अदालत में। द चाइनीज़ नेशनल जो चाइनीज़ नेशनल है मतलब नागरिक है चाइना का was not brought to the court उसे कोर्ट नहीं लाया गया फॉर सिक्योरिटी रीजंस सुरक्षा कारणों की वजह से। आगे देखिए। The court ruled the court ने निर्णय दिया दैट की द थ्री लेबर्स जो तीन लेबर हैं three labourers and their interpreter और उनका इंटरप्रिटेटर इंटरप्रिटेटर का मतलब इंटरप्रिटेटर का मतलब होता है किसी चीज़ को समझाने वाला या किसी चीज़ का अनुवाद करने वाला। And their interpreter who had lodged the F I R जिसने एफ I R lodge कराई थी मतलब कि दर्ज कराई थी two days after the incident मतलब घटना के दो दिन के बाद were neither able to produce evidence ना वो मतलब कोई साक्ष्य मतलब कि सबूत पेश कर सके नाइदर एबल टू प्रोड्यूस पेश कर पाए एविडेंस कोई भी सबूत nor could they prove charges ना वो मतलब आरोपों को प्रूव कर पाए। Before the joint investigation team joint investigation team के सामने, जिसे शॉर्ट में जेआईटी कहते हैं। द कोर्ट सेट कोर्ट अदालत ने कहा द इंटरप्रिटेटर जो इंटरप्रिटेटर था मतलब जो अनुवादक था was thirty five forty feet away वो पैंतीस चालीस फीट दूर था from the Chinese national Chinese के, चाहे ये इस चाइनीज़ नागरिक से। सिंपली अज्यूमिंग मतलब इसको मानते हुए सिंपली अज्यूमिंग दैट की द फॉर्मर जो दूसरा है हैड अटर्ड सैक्रिलीजियस रिमार्क्स मतलब उसने क्या करा सिंपली एज्यूम मतलब एज्यूम होता है किसी चीज़ को मान लेना दैट की द फॉर्मर फॉर्मर मतलब पूर्व, जो पूर्व है हैड अटर्ड सैक्रिलीजियस सैक्रिलीजियस का मतलब होता है इस तरह का कोई कह सकते हैं कोई भी कमेंट टिप्पणी मतलब किसी भी ग्रंथ या धार्मिक व्यक्ति के खिलाफ उसे सैक्रिलीजियस बोलते हैं। और अटर मतलब होता है बोलना तो क्या मतलब हुआ? सिंपली एज्यूमिंग ये सिंपली मतलब कि जो सिंपली एज्यूमिंग ये मानते हुए दैट की द फॉर्मर जो जो पूर्व है, ये फॉर्मर यहाँ पर चाइनीज़ नेशनल के बारे में बात हो रही है हैड अटर्ड कि उसने बोला था सैक्रिलीजियस रिमार्क्स मतलब कि अपमानजनक शब्द, ईशनिंदा वाले शब्द।
मौलाना वलीउल्लाह तोहिदी, जो मौलाना वलीउल्लाह तोहिदी हैं, अ मेंबर ऑफ उलेमा जिरगा, जो एक मेंबर हैं किसके, ऑफ उलेमा जिरगा के, कॉन्स्टिट्यूटेड बाय क्लेरिक्स, मतलब कि जो कॉन्स्टिट्यूट जिसे किया गया है, संगठित किया गया है बाय क्लेरिक्स, मौलानों के द्वारा बनाया गया है, जिसको कॉन्स्टिट्यूट किया गया है बाय क्लेरिक्स। क्लेरिक का मतलब है मौलाना। दैट की द इंटरप्रिटेटर, और ये जो इंटरप्रिटेटर था मतलब अनुवादक, should be put on trial, उस मतलब उस पर केस चलाया जाना चाहिए, फॉर इंस्टिगेटिंग द पीपल, लोगों को भड़काने के लिए, ऑफ कोहिस्तान, कोहिस्तान के लोगों को भड़काने के लिए, to take to the streets, और सड़कों पर आने के लिए। आगे देखिए, जे I T sources, जो जे I T के मतलब कि सूत्र हैं, टोल्ड द न्यूज़ पेपर, उसने न्यूज़ पेपर को बताया दैट कि Tian would be sent back to his country, Tian को उसके देश वापस भेज दिया जाएगा, एज सून एज, जैसे ही दिस केस रैप्स अप, जैसे ही केस रैप अप हो जाता है, मतलब जैसे ही केस निपट जाता है। तो दोस्तों ये एक छोटा सा न्यूज़ आर्टिकल था जो मैंने आपके सामने ट्रांसलेट किया है। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को भी सब्सक्राइब करें। Thank you so much, have a nice day and bye.